जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। जी क्वेश्चन
इनडायरेक्ट मेथड मतलब प्रोविजन को हमेशा इग्नोर करना ये
कहाँ सवाल आ रहा है? हाँ
इनडायरेक्ट मेथड जो है,
या चुप
इनडायरेक्ट मेथड जो होता है उसमें प्रोविजन को हमेशा इग्नोर करना चाहिए।
नहीं, सिर्फ आपने अभी तक हमेशा ही समझा हुआ है क्योंकि आपको मैंने एक ऑप्शन बताया। अगर डेटर्स ग्रॉस होंगे तो फिर डेटर्स अलग से वर्किंग कैपिटल में एडजस्ट होंगे और प्रोविजन अलग से नॉन कैश में जाएगी। ये सिखाना है अभी आपको। हाँ, लेकिन इनडायरेक्ट मेथड में बैड डेट्स रिटर्न ऑफ जो है वो हमेशा इग्नोर होंगे। ठीक है, अभी एडजस्टमेंट नहीं आई कि गुजर गई है, बैड डेट रिटर्न ऑफ आपने लिखवाया ही नहीं मुझे। ओ नो, चलें अब ये एडजस्टमेंट चलो हो गई, 19 हो गई, ज़रा वो वापस आता हूँ मैं, ये मुझसे मिस हो गया, ये ऊपर वाली लाइन क्या trade debts return off during the year कितने थे यार, इसकी एंट्री भी तो सिखाई थी आपको, इसकी एंट्री होती है प्रोविजन डेबिट और डेटर्स क्रेडिट। यहाँ पे भी चलो बैड डेट रिटर्न ऑफ लिखते थे और वहाँ पे भी ऐसे ही है ना, वन, ये वन, ये वन, भूल ना जाना, मैं मिस कर गया शायद पढ़ते हुए आगे निकल गया और प्रोविजन की तरफ निकल गया। ठीक है, तो ये one bad debt return off, ये ना भूलना, ये भाई के सवाल की बरकत से हमें याद आया। तो बैड डेट रिटर्न ऑफ हमेशा इग्नोर करना इनडायरेक्ट में, लेकिन इस मेथड में इग्नोर नहीं कर सकते। देखो एंट्री करनी पड़ी क्योंकि डेटर का लेजर बन रहा है, प्रोविजन का लेजर बन रहा है। ठीक है, दूसरी बात, प्रोविजन को भी यहां इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि प्रोविजन का लेजर अलग बनना है और डेटर्स ने ग्रॉस पे आना है, ये लाजमी है, लाजमी है। हाँ, लेकिन उस मेथड के अंदर एक ऑप्शन ये है कि नेट डेटर्स यूज कर लो, उस सूरत में हमने प्रोविजन को इग्नोर किया। दूसरा ऑप्शन अभी बताया नहीं, तो यूं कह सकते हैं आप फिलहाल तक कि इनडायरेक्ट में प्रोविजन को हम हमेशा इग्नोर करते हैं, जबकि डायरेक्ट में हम हमेशा कंसिडर करते हैं। ये ज़रा पक्का हो जाएगा ना तो फिर मैं दूसरा ऑप्शन दूंगा वहां पे जाके।
इधर हमेशा ग्रॉस
ये लेजर हमेशा बनता है जो ग्रॉस पे है डेटर का। कभी आपने इंट्रो में ऐसा पढ़ा हो, किसी उस्ताद ने कहा हो कि डेटर्स ही, डेटर्स ही नेट ऑफ प्रोविजन बना दें। डेटर्स और प्रोविजन को अलग रखने का मकसद ही यही है कि ये डेटर्स अभी भागे नहीं है, शक है कि इसमें से इतने भाग सकते हैं, तो वो अलग रखा होता है शक हमने। डेटर्स हमेशा ग्रॉस पे, डेटर हमेशा ग्रॉस पे, ठीक है। वो शो फिर बैलेंस शीट में नेट करके करते हैं, लेकिन लेजर तो हमेशा अलग अलग होते थे, डेटर का और प्रोविजन का, फिर नेट करके शो कर देते थे, ठीक है जी। चलें next, provision for gratuity made यानी expense during the year is 15.5। हाँ जी, इसका लेजर तो बनाया था, उधर है। कितना एक्सपेंस है जी? ये एक्सपेंस के लेजर में कैश ने उस तरफ आना है, ग्रेचुटी एक्सपेंस यहाँ पे आएगा, ग्रेचुटी एक्सपेंस। इसी तरह से वारंटी एक्सपेंस भी आ सकता है आने को, लेकिन सेम ट्रीटमेंट है जी। कितना? 15 पॉइंट। अब मैं तो कहता हूं जरा इसकी भी डिस्कशन पूरी कर ही दें।
इसको बैलेंस कर लेते हैं। ज़रा ये नई चीज़ है ना, बैलेंस कर लें इसको, ताकि मैं इनडायरेक्ट मेथड से भी जो आपने किया पर्चे में वो भी बता दूं साथ ही, और इसमें ट्रीटमेंट भी देख लें, ठीक है। कैश बैलेंसिंग इधर कैश ही आएगा ना, ग्रेचुटी कुछ लोग चले गए उनको पे कर दिया, कितना? 4.4। अब अगर आप वाला मेथड जो आपने पर्चे में लगाया वो होता तो उसमें आपने क्या करना था, ग्रेचुटी एक्सपेंस को यहाँ पीबीटी तक आते थे माइनस हो चुका होता है ना एक्सपेंस, एड बैक करना था, और इस ग्रेचुटी पेड को इस इंटरेस्ट पेड के नीचे, टैक्स पेड के नीचे आपने उसी तरह से लेस कर देना, ठीक है। ये तो था इनडायरेक्ट मेथड। अब आया हमारा डायरेक्ट मेथड। आपको पता है डायरेक्ट मेथड में भी कैश तो उसी तरह से ही आना है, हमेशा ऐसे ही देख रहे हैं, डिस्पोजल में भी ऐसे ही देखा, इंटरेस्ट में भी ऐसे ही देखा, ठीक है। इनडायरेक्ट में इंटरेस्ट एक्सपेंस को ऐड करते थे, इंटरेस्ट पेड को लेस करते थे। डायरेक्ट में आया इंटरेस्ट एक्सपेंस को कल ऐड नहीं किया था, लेकिन पेड तो फिर भी लेस हुआ था। इनडायरेक्ट मेथड में गेन लॉस रिवर्स करते थे और कैश रिसीव्ड ऑन डिस्पोजल यहाँ पे लिखते थे। कल डायरेक्ट मेथड किया तो गेन लॉस रिवर्स नहीं करना पड़ा यहाँ पे, अगर गेन जैसे था लॉस और लॉस में फंसा पड़ा था ना, ठीक है, लेकिन कैश तो फिर भी आया था। ऐसे ही ग्रेचुटी है। आपका इनडायरेक्ट मेथड था, आप वाले मेथड में एक्सपेंस ने एड बैक होना था और ग्रेचुटी पेड ने लेस होना था, लेकिन मेरा आज डायरेक्ट मेथड है। इसमें पहली बात पेड, कैश पेड तो लाजमी है, ठीक है, कैश पेड तो लाजमी है। इंटरेस्ट एक्सपेंस का मसला तब, इंटरेस्ट कह रहा हूं, ग्रेचुटी एक्सपेंस का मसला तब बनेगा अगर वो किसी एक्सपेंस में छुपा पड़ा हुआ, और अगर अलग से नजर आ रहा हुआ लाइक लॉस ऑन डिस्पोजल, तो जस्ट क्या कर देंगे, इग्नोर। ये साइंस लॉजिक समझ आ रही है? कल से लगा हुआ मैं इसके ऊपर, कल से परसों भी मैंने लिख दिए थे माइनस माइनस, ये भी आ सकता है, ये भी इंपेयरमेंट भी आ सकता है, तो मैं परसों से लगा हूं इस पे कि अगर लॉस अलग पड़ा होता, कि मैंने कल बताया था लॉस अलग पड़ा होता तो इग्नोर करते, लेकिन कल वो अलग नहीं था, कल वो डिस्ट्रीब्यूशन में था, माइनस किया, आज वो अलग पड़ा था, इग्नोर कर दिया। लॉजिक समझ रहे हैं सारी, ठीक है ना। ताने बाने बन गए हैं अगर इस टॉपिक के, तभी अगले पे जाने का सोच रहा हूं ना मैं, ठीक है। अच्छा चलें, पहली बात लेस, ये जगह आज ऐसे ही नहीं छोड़ी थी, किसी वजह से छोड़ी थी। लेस ग्रेचुटी पेड, ये तो आना ही आना था। वर्किंग नंबर टेन में हमने निकाला, टेन पॉइंट कितना निकाला, फोर पॉइंट फोर पॉइंट फोर, अच्छा फोर पॉइंट फोर। अगर ग्रेचुटी पेड की तरह वारंटी पेड भी ऐसे ही नीचे माइनस कर देते, ठीक है ना। अच्छा ये हमने फिगर निकाल ली है जी। अब अगली बात, अगर ये आप वाला मेथड था तो आपने यहाँ पे इंटरेस्ट एक्सपेंस को एड बैक किया था, मेरा डायरेक्ट मेथड है, ठीक है। अब मैंने देखना है अगर तो ये अलग से फेस पे नज़र आ रहा है कहीं पे, इग्नोर करो, क्योंकि मैंने किसी ऐसी फिगर से तो शुरू किया ही नहीं हुआ जिस तक आते आते ये माइनस हो चुका हो। अगर, अगर अलग पड़ा तो इग्नोर करो, जैसे लॉस को भी इग्नोर किया, और अगर अलग नहीं पड़ा, खुदा ना खास्ता इसमें किधर गया, किधर गया, इसमें छुपा पड़ा है या इसमें छुपा पड़ा है तो निकालना पड़ेगा। अब ग्रेचुटी एक्सपेंस तो है, ये तो सवाल ने खुद बता दिया कि ग्रेचुटी एक्सपेंस है, ग्रेचुटी एक्सपेंस तो है 15.5 मिलियन का, है कि नहीं है? अब जब है तो हम ढूँढने निकले, हमें फेस पे कहीं नजर नहीं आया, हमें फेस पे कहीं नजर नहीं आया, तो कहाँ हो सकता है? सेल में एक्सपेंस हो सकता है, सेल में थोड़े एक्सपेंस पड़ा होता है, हाँ कॉस्ट ऑफ सेल में हो सकता है। नहीं भाई नहीं, वहाँ पे सिर्फ प्रोडक्ट के खर्चे जाते हैं, फैक्ट्री के खर्चे जाते हैं, ठीक है। फिर फाइनेंशियल चार्जेस में होगा या लॉस ऑन डिस्पोजल में होगा? भाई ऑब्वियस बात वही होती है कि जो खर्चे बाकी बचते हैं वो एडमिन सेलिंग के खर्चे होते हैं। तो इसका मतलब अगर ये एक्सपेंस है और नज़र नहीं आ रहा है तो ये कहाँ पे छुपा पड़ा है? इस पाँच सौ चौवन। एक्सपेंस है कि नहीं है पहले ये बताओ, कैसे पता लगा? सवाल ने कहा है ये एक्सपेंस है, ड्यूरिंग the year हमने चार्ज की ग्रेचुटी, ठीक है, एक्सपेंस तो है। अब फेस पे नज़र क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि अब बड़े हो गए हैं, चीज़ें कंबाइन करके यहाँ पे एक लाइन दी जाती सेलिंग एडमिन की, उसमें सारे खर्चे, फिर सैलरी, रेंट, पता नहीं लटरम पटरम, सारे वो नोट्स में होते हैं, डिटेल्स वहाँ होती हैं। तो फेस पे तो कुछ नहीं नज़र आ रहा कि ग्रेचुटी कहाँ है, तो फिर नॉर्मल अजम्पशन यही होती है कि ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में पड़ा हुआ है। तो इसको भी हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस कितना जी, 15.5, ठीक है जी। ये सवाल ने दिया हुआ था, आपने तो बस लिखा है यहाँ पे ग्रेचुटी एक्सपेंस, ये expenses, depreciation expense, gratuity paid नहीं, एक्सपेंस माइनस किया हमने। और अगर अलग पड़ा होता लाइक डिस्पोजल, आज जैसे डिस्पोजल अलग पड़ा था, क्या करते, इग्नोर। कल डिस्पोजल डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में छुपा पड़ा था, हमने माइनस किया था, आज अलग पड़ा था, इग्नोर कर दिया। ऐसी आज ग्रेचुटी सवाल, ग्रेचुटी सवाल के अंदर नज़र नहीं आ रही थी तो हमने कहा इधर पड़ी होगी, ठीक है। उसे तो कल बता दिया था ना, इसमें तो बताया नहीं, इसमें हमने खुद भी सोच लिया। वो नया सवाल था, ये पुराना है, अब बता देता होता है, ठीक है, ओके। लेकिन हमें खुद भी पता होना चाहिए, ये थोड़ी सी बात है, सोच लेना चाहिए। नेक्स्ट, अरे तुम लोग भी सही नहीं थे यार। हाँ जी, वर्किंग करनी है या ब्रैकेट में कर लें? अब आप ब्रैकेट में कर लें, फिर वर्किंग करते हैं सर, वर्किंग करें सर। आपने क्या करना है, आपने तो बस ये करना है, यहाँ से आपने कॉपी करना है और पेस्ट कर देना है। हम ब्रैकेट में कर लेते हैं ताकि हमें ये समझ आ जाए पर्चे में क्या करना है। और यहाँ वाला जो है वो चलें, आपने दोनों को एक जैसा कर दिया तो ज़रा वो भी हमें ज़रा सही लग गया, तो ज़रा विन विन सिचुएशन बन रही है सर, आप इधर ही कर दें। ये मुझे पता है आपके दिल में ये बात चल रही है, I know ji.
Tax वाली
हाँ उसके लिए टैक्स का लेजर था। भाई कह रहे हैं जी इसको आप जज्बात में आके ना भूल गए थे। ये फिगर सही की थी, ये फिगर सही की थी कैसे? आपने ये टैक्स निकाल लिया था इस फिगर में से, तो ये टैक्स जहाँ निकाला था तो इसका लेजर बनना था ना, वो लेजर ऊपर पड़ा हुआ है सिक्सटीन में, वहाँ पे लिख देना, वहाँ पे लिखें brought down asset asset asset, आज एसेट साइड पे ब्रॉट डाउन टू पॉइंट टू और कैरी डाउन हाँ वन पॉइंट फोर। चलो जी ये भी ज़रा साथ ही हो गया, वो बाद में, अब वो बैलेंसिंग अब एंड पे करते हैं, ठीक है जी। कौन सी चीज़ में अब गड़बड़ हो गई है? एक्रूअल्स एंड अदर पेएबल्स में, ठीक है जी। एज पर क्वेश्चन कितने हैं, सवाल ने कितने बताए थे? एक्रूअल्स एंड अदर पेएबल्स सवाल ने कितने बताए थे? सोलह इशारिया चार और सोलह इशारिया दो। क्या यार तुम लोग भी अगर सही होते तो हमें यह मुसीबत तो ना पड़ती। तो बता दिया ब्रैकेट में आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। अच्छा जी, इसमें क्या पड़ा है भाईजान? इसमें इंटरेस्ट पेएबल पड़ा है, वो कह रहे हैं इंक्लूड है इसमें फाइनेंशियल चार्जेस, एक्रूड फाइनेंशियल यानी पेएबल है फाइनेंशियल चार्जेस। क्लोजिंग फाइव मिलियन है और ओपनिंग सिक्स मिलियन है, तो सिक्स मिलियन ये इंटरेस्ट पेएबल जी, सिक्स मिलियन है ओपनिंग बोलो, और फाइव मिलियन है, यही है ना बोलो, सिक्स और फाइव। अब सही वाले कितने हैं? टेन पॉइंट फोर, इलेवन पॉइंट, ठीक है। ये आप ब्रैकेट में कर सकते थे लेकिन मैंने अलग कर दिया। चलो यार अब फिर भूल जाना है, इंटरेस्ट को तो पहले ले जाओ ना। ओपनिंग कितना है? सिक्स, और क्लोजिंग कितना है? तो सिर्फ लेंथ ही है ये सवाल, अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करवा देता है आपकी इस मेथड की, और कुछ नहीं, ठीक है। ये सही वाली फिगर्स यहाँ पे बताओ जी, कौन सी वर्किंग बनाई है खैर से? वर्किंग ट्वेंटी और वर्किंग ट्वेंटी, अखीर नहीं होगी वर्किंग्स की। लो भाई मज़ा आ गया वैसे ये सवाल करके आज, शुक्र है यार आप लोगों ने सही कहा था। Ten point four, eleven point, thanks to you, you guys मशवरा, मैं मुश्किल वाली चीज़ ही करवा रहा हूँ। वैसे खुदा ना खास्ता मैं वो आसान वाला करवा जाता और ये सोल्यूशन में देता तो शायद आपको वो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस ना बन पाता। खैर चलें नेक्स्ट। ऑन जनवरी हैं यार, बैलेंसिंग मैंने तो अभी कुछ भी नहीं किया ना, मैंने तो बैलेंसिंग अभी इसको भी नहीं निकाला, प्रोविजन को भी नहीं निकाला। पहले इस पेज को बैलेंस करेंगे फिर आगे जाएंगे, ठीक है ना, बोर्ड की तरफ बाद में जाएंगे, ओके, ताकि आपकी टेंशन ख़त्म हो जाए। ये प्रोविजन भी बैलेंस होना है, ये इंटरेस्ट भी बैलेंस होना है, ये डिविडेंड भी बैलेंस होना है, लोन भी होना है, ये करके जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है, ताकि रहे ना। फिलहाल तो मुझे ये बता दो एडजस्टमेंट ऑन पंद्रह जनवरी सोलह, भाई हमारा साल है दो हज़ार पंद्रह, इकतीस दिसंबर पंद्रह है ना हमारा ईयर एंड। वो कह रहा है अगले साल पंद्रह जनवरी सोलह में company declared final dividend for the year इकतीस दिसंबर। अच्छा है तो हमारे साल का, एंट्री तो करेंगे, कौन को नीचे दूंगा ये बात बोली तो। फाइनल ऑफ पंद्रह कभी पंद्रह में एंट्री नहीं होती, बड़े होकर तो पता लगेगा आपको, इसका सिर्फ डिस्क्लोजर देना होता है, आपने लिख के बताना होता है कि ये डिक्लेयर हो गया है। पंद्रह की फाइनेंस मिलेगा सोलह में, एंट्री सोलह में, एंट्री सोलह की चेंज इन इक्विटी में, यहां सिर्फ एक लाइन लिखते हैं डायरेक्टर्स ने इतना डिविडेंड प्रपोज किया, that's it, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स छप जाती हैं। ओके, तो पंद्रह का डिविडेंड कभी भी पंद्रह में नजर नहीं आता। अच्छा, कंप्राइजिंग सेवन पॉइंट फाइव, तो इसका क्या करें, सेवन पॉइंट फाइव कैश, इसका क्या करें, लेकिन साथ ही उसने फनकारी लगाई। ओ भाई आप हाईलाइट करो ना, साथ ही उसने क्या फनकारी लगाई है जी, क्या फनकारी लगाई है जी, वो कह रहा है, इसने जवाब दे दिया है, चलो कह रहा है पैंतीस परसेंट दो हज़ार चौदह का भी था। अब ये ना दो हज़ार चौदह मिट गया है माजरत के साथ, पता नहीं क्या हूँ और मिटी जा रहा है। इस वक्त पे तुम्हें ऐसे नहीं करना चाहिए था। चलें ये गुजारा करते हैं। ये समझ आ गई है कि पंद्रह का डिविडेंड कैश कितना है, सेवन पॉइंट फाइव, इसको तो इग्नोर करना है क्योंकि ये सोलह में आना है, लेकिन ब्रैकेट में उसने क्या लिखा, चौदह के लिए भी यही बात थी, तो चौदह का भी फाइनल ही है ना, ये फाइनल ऑफ पंद्रह इतना, ब्रैकेट में चौदह लिखकर मतलब क्या है, पूरी बात के एंड पे ब्रैकेट का मतलब ही क्या होता है, ये मतलब होता है, ठीक है ना, कि ऑन जनवरी पंद्रह company declared final dividend for the year पंद्रह कंप्राइजिंग सेवन पॉइंट फाइव परसेंट कैश, और चौदह के लिए भी यही था थर्टी फाइव परसेंट कैश। अब ये हमारे लिए रेलेवेंट है, इसको हमने उठाना है, ये पैंतीस चौदह का फाइनल है जो पंद्रह में मिलना था, ठीक है। अब पैंतीस परसेंट है, पैंतीस परसेंट लगाएंगे किस पर, शेयर कैपिटल के लेटेस्ट बैलेंस पर। सवाल को फुल डेथ पड़ी हुई है, मुझे बता दें, मुझे बता दें जी कितने शेयर कैपिटल कितना है, मैं वहां से भी देख सकता हूं वैसे तो तीन सौ, ओपनिंग पे ही लगेगा ना बेटा, ओपनिंग पे ही लगेगा ना, ठीक है। ड्यूरिंग the year जो शेयर्स इशू हुए हैं उन पे तो नहीं लग सकता, अगर हुए भी हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कितना, कितना है जी ओपनिंग, तीन सौ का पैंतीस परसेंट है, ये क्या आ गया, कैश डिविडेंड। इसकी एंट्री होगी रिटेन्ड अर्निंग्स डेबिट वन जीरो फाइव से रिटेन्ड अर्निंग्स डेबिट और डिविडेंड लिख जाते हैं वापस, कौन आएगा, डिविडेंड पेबल क्रेडिट, और ये लेजर भी ओपन है आपको पता है उधर, डिविडेंड पेबल, ठीक है।
इधर काम कर रहा है, इधर भी नहीं कर रहा, यानी कि बंद करना ही पड़ेगा। जी डिविडेंड पेएबल का लेजर ये है, कितना जी? 105। ये आ गया जी रिटेन अर्निंग से। फिगर सही निकाली है, पर्चे में यही निकाली थी, चलो अच्छा। उसके बाद कहता है एंड साढ़े बारह परसेंट बोनस, इसको तो इग्नोर करते हैं ना, ये तो, ये तो 15 का डिविडेंड है ना, इसको तो इग्नोर करना था, और 14 में था ही नहीं, शुक्र है। यानी ये सारी कहानी में से सिर्फ एक 35% डिविडेंड हमने लेना था। ओके, इज इट क्लियर? सवाल खत्म, खत्म, शुद्ध मंगल बुद्ध। अब इन लेजर्स को बैलेंस करते हैं, लेकिन सबसे पहले मेरी फरमाइश है आपसे, आप प्रोविजन के लेजर को बैलेंस करें और मुझे बताएं बैलेंसिंग फिगर क्या आती है, वो क्या होता है? 1.2 बैड डेट एक्सपेंस, जो प्रॉफिट एंड लॉस वाली फिगर है, जो आपने आज बैलेंसिंग निकाली है, कितना निकाला अभी? 1.2। अब ये बैड डेट एक्सपेंस कहाँ जाता है, कहाँ जाता है ये बैड डेट एक्सपेंस, कहाँ जाता है ये बैड डेट एक्सपेंस? बोलो भाई, बोलो कहाँ जाता है? सब कुछ ही बंद कर देता हूँ मैं, सब कुछ ही बंद कर देता हूँ, एक बार सही चल सा, चल जा सही। बिस्मिल्लाह जी। ओ ओ, यहाँ कुछ लिखा भी था, वो भी चला गया साथ ही। क्या लिखा था? बैड डेट एक्सपेंस। बैलेंसिंग हमने फिगर निकाली थी प्रॉफिट एंड लॉस वाली, कितना जी? 1.2। अब मैं इसको येलो हाईलाइटर लगा के कह रहा हूँ ये एक्सपेंस है, ये एक्सपेंस है तो प्रॉफिट एंड लॉस में होना चाहिए। अब हम निकले ढूंढने तो व्हाट्सएप खुल गया, और निकले ढूंढने तो सवाल ही कोई और है, क्योंकि ये कैश फ्लो का टॉपिक है, हम टर्म टेस्ट वाला सवाल कर रहे थे। हम निकले ढूंढने, निकले ही हुए हैं अभी तक ढूंढने। 1.2 का बैड एक्सपेंस है, निकले ढूंढने, प्रॉफिट एंड लॉस में हमें कहीं फेस पे नजर नहीं आया। भाई bad debt expense is a selling expense, याद रखना। ये कौन सा एक्सपेंस होता है? क्योंकि सेल डिपार्टमेंट ने सेल बढ़ाने के लिए बस ऐसे ही हर ऐरे गैरे नत्थू खैरे टॉम डिक एंड हैरी को सेल कर दी, चलो सेल तो बढ़े, उधार पे चेक तो करना था, उन्हीं में से भागे हैं, उन्हीं का कसूर है, एडमिन का कोई कसूर नहीं है, फैक्ट्री वालों का कोई कसूर नहीं है। तो ये सेलिंग एक्सपेंस होता है। ओके ठीक है, तो अगर ये सेलिंग एक्सपेंस है, वो कह रहा है एक्सपेंस तो निकाल लिया है ना हमने, कहा था प्रोविजन भी है, बैड डेट भी है, हमने वो फिगर निकाल ली जो एक्सपेंसेस में जाती है प्रॉफिट एंड लॉस में, तो इसका मतलब ये भी एक छुपी हुई एडजस्टमेंट थी। ये छुपी हुई एडजस्टमेंट 1 पॉइंट कितना 2 निकला है, ये 1.2 क्या है?
बैड डेट एक्सपेंस, ठीक है। हाँ, लेकिन ये निकाला मैंने कौन सी वर्किंग में
6.1।
जी? क्या चीज़ है क्या भाई? ये 1.2 है, शहीद हो गया मेरे लगता है। ये कहाँ से आया, कहाँ से समझ आ रही है? हैं शोएब अख्तर नहीं बनना, मैं कह रहा हूँ जी। 1.2 है, सही है, एक्सपेंस है, प्रॉफिट एंड लॉस में कहाँ हो सकता है? ऑपरेटिंग में माइनस कर दिया। ओके, चलें आगे। अब आगे क्या चलना है, अब तो पीछे ही चलना है। चलें जी, कहानी खत्म। ये सबसे मुश्किल बात ये वाली थी, इसलिए मैंने कहा था ये एडजस्टमेंट ज़बरदस्त है, ठीक है। ओके, इसके असरात, पहले तो बैड डेट आ गया, फिर प्रोविजन से ओपनिंग क्लोजिंग, पहले तो ओपनिंग क्लोजिंग हमने वो ग्रॉस अप किया, ओपनिंग क्लोजिंग इधर लिखा, प्रोविजन में अलग लिखा, फिर बैड डेट की एंट्री की, फिर एक्सपेंस निकाला तो यहाँ भी पड़ा हुआ था बदतमीज, उसको भी निकालना पड़ा, ठीक है। चले अब देखते जाते हैं जी one by one, one by one. सबसे पहले मैं तो कहता हूँ अब इस लोन को भड़का दें जी। लोन कुछ और तो नहीं है ना, कोई और एडजस्टमेंट तो नहीं रही बच्चों? तो बता दो ना, लोन का कैश इस तरफ नहीं आ रहा, कितना? ये 22 क्या होगा? लोन रीपेड। अब ये नंबर लेना शुरू करें ना, टाइम ही बहुत थोड़ा रह गया, जल्दी जल्दी इसको ख़त्म तो करें ना, ज़रा कॉन्फिडेंस तो आए। वर्किंग नंबर ज़रा जल्दी जल्दी रेफर करते जाएं। 11 22 रीपेड है माइनस। अब ये काम ज़रा जल्दी जल्दी करना है, ओके। अब काम जो कोई नहीं है, ये, ये कोई काम है जी। नेक्स्ट, टैक्स एक्सपेंस के लेजर से कैश की फिगर निकल रही है इस तरफ, कितनी है जी? ये ज़रा देखें, सही नज़र आ रहा है ये कलर? 106। Tax paid working number 106 paid है माइनस, ठीक है जी। नेक्स्ट, अगली वर्किंग का जो असरात थे वो हमने डाल दिए हुए हैं, उससे अगली वर्किंग के जो असरात थे वो हमने जहां जहां थे डाल दिए हुए हैं। डिविडेंड पेएबल से डिविडेंड पेड निकला 1.6 मेरे ख्याल से, यही नहीं है बैलेंस और ठीक है, वो एंट्री नहीं की हमने, वो क्या मिट गई है? इन्ना लिल्ला, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, एक मिनट लगा। Retained earning debit dividend payable credit वाली एंट्री की थी 105 की, वो शायद वो जब बंद किया ना तो वो मिट गया। चलो अच्छा है, ये भी पता लग गया, ना भी आता तो पिछला पेएबल भी तो पे हो सकता था। नेक्स्ट, एक सौ तीन इशारिया, इशारिया भी है यार जी, एक सौ तीन इशारिया, ये क्या है? डिविडेंड पेड। फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आए, डिविडेंड पेड, वर्किंग का रेफरेंस देना जरा, 13, अमाउंट पेड है, नेगेटिव। नेक्स्ट इंटरेस्ट एक्सपेंस, ओ भूल गए भूल गए भूल गए इंटरेस्ट पेएबल को, ये भी लिखा था, मैंने कहा भी था भूल ना जाए, लिखा था, लेकिन वो बंद होने के चक्कर में ये भी, ये भी नुकसान हुआ हमें। खैर सिक्स ओपनिंग है, फाइव क्लोजिंग है, पता है हमें, we know, we know. Six opening, five closing और बैलेंसिंग इज कैश। बताइए ग्यारह इशारिया पाँच, तेजियां चेक की हैं मेरी जी। वर्किंग नंबर फोर्टीन, तेरह इशारिया, हाँ सर कभी तो याद करके वहां तक पहुंच जाया करें, यहाँ तक आते आते बड़े तुम बने फिर दो। इलेवन पॉइंट, अल्लाह ने इज्जत रखी हुई है आपकी, वहां तक यहाँ तक आते आते आपको फिगर भूल जाती है, काउंटिंग पढ़ा रहे हैं, बस यही है, देखो बस अल्लाह के काम है। हाँ जी नेक्स्ट, डिस्पोजल में जो होना था वो हो चुका, ऐसा ही है। प्रोविजन में जो होना था वो हो चुका, ये जो होना था वो हो चुका, शुक्र है इस पेज से जान छूटी। अब आ जाएं अपने इस सफ़े पे। फोर्टी नाइन पॉइंट, चेक भी करते रहा करो, एक बच्चे की कैलकुलेशन बाकी दो तीन चेक किया करो। Twenty nine point five, this is addition in PPE, working number two, twenty outflow है। या अल्लाह बैलेंस हो जाए, मेरे पास तो इसका सोल्यूशन भी नहीं है चेक करने के लिए, वैसे है। अच्छा चलें नेक्स्ट, याद आ गया ना मुझे, इसका था दूसरे का नहीं है जी। इधर ही ये एडिशन इन सी डब्ल्यू आई पी है, कितना ट्वेंटी सेवन पॉइंट, ये भी आउटफ्लो है। Addition in capital work in progress. Next inventory सही वाली निकाल के तो फिर बताओ, वन सेवन फाइव पॉइंट नाइन, सिर्फ एक चीज माइनस हुई है ना इसमें से, one seven five seven point nine. और बैलेंसिंग फिगर क्या आएगी, होगी क्या, परचेजेस, जिसको हमने काट के क्या लिखना है अभी इंशाल्लाह थोड़ी देर में, क्रेडिटर, लेकिन लिख लेते होते हैं पहले परचेजेस जी, कितना one eight three eight point seven. लेकिन इस फिगर को हमने कहा था कि यार इसको ना आप क्रेडिटर्स में फेंका करो, ठीक है ना, तो यहाँ क्रेडिटर्स लिख दिया था। अब यहाँ पे आए, यहाँ पे आके हमने लिखा, वैसे तो यहाँ परचेजेज आती हैं, लेकिन अब इन्वेंट्री का लेजर बन रहा है तो ये इन्वेंट्री ही आ रहा है। और ये वर्किंग नंबर फोर में हमने निकाला है बैलेंसिंग one eight three eight point seven.
एंड वाला नजर आ रहा है? नहीं तो बोल तो रहा हूँ मैं, मैं नजर आ रहा, कोई बात नहीं, मेरा नजर आना इस वक्त इंपॉर्टेंट नहीं है जी। यहाँ से क्या निकल आएगा? कैश बैलेंसिंग कितना? 1836.7, शुक्र है एक डेसिमल पे थे जी। One eight three six, one eight three six point seven क्या है? अच्छा, तरतीब भी कोई ज़रूरी नहीं है, मैं पहले कैश रिसीव्ड लिख, चलो आपकी तबीयत फिर ख़राब हो जाती है। Cash received from, uh, cash paid, paid कर लें फ्रॉम सप्लायर, uh, टू सप्लायर, ऊपर जगह खाली है। कैश पेड, वो मतलब मेरा दिल तो था कि तरतीब से लिख ले, मसला कोई नहीं होता। Working number 12, 1836.7 outflow. This is done, this is done, this is done, this is done, this is also now done. Cash देखो ना, बैड डेट अगर इग्नोर करते इस सवाल में तो कैश तो गलत हो जाता, प्रोविजन को इग्नोर करते, ग्रॉस डेटर्स लेते तो कैश तो गलत हो जाता। ठीक है जी, 2530 exact 25 cash received from customers, working number 5, 2530 positive inflow है, done. Oh wow, the beautiful one, here it comes. 554 minus 11.1 minus 15.5 minus 1.2 is equal to point, ये 526.2 सही वाली फिगर है। तो कैश कितना आ गया? पाँच सौ इशारिया छः। अल्लाह करे आपने टोटलिंग सही कराई हो, अब कैश लो तो बैलेंस पर नहीं, फिर, फिर देखना पड़ेगा, 5 मिनट उस पर लग जाएंगे जी। जो पर्चे में आपने नहीं देखना वही बताऊंगा आपको जी। Cash paid for expenses working number five one five one nine point four. अब सही है पक्का? 519.4 पेड। शेयर कैपिटल और शेयर प्रीमियम से कैश, कैश बताओ। ये मैं कह रहा था इकट्ठा बना लेते, टाइम बच गया होता। 90, अच्छा मैंने कहा ninety six, ninety, thirty three, three sure total कैपिटल रेज्ड, बस कैपिटल 96 प्लस 30 पॉजिटिव, ठीक है जी। यहाँ वर्किंग्स के रेफरेंस अब दे लीजिएगा, वर्किंग 7 चलो दे ही लेते हैं, वर्किंग 7 और वर्किंग 8। क्या रह गया, रिटेन्ड अर्निंग्स, इसको चेक करो, बैलेंस है, चेक करो, मतलब कुछ नहीं रहता, सब सही है, यानी डिविडेंड भी सही है, इसका मतलब निकाला हमने और तरीके से था, लेकिन देख लो बैलेंस हो गया, सब सही है, ओके, कुछ नहीं किया, सरप्लस वगैरह भी कोई नहीं था कि यहाँ से कोई ट्रांसफ़र आती, बस ठीक है डन, ये ऑलरेडी डन, ये है ही बैलेंस, ये किया बैलेंस, या बैलेंस, ये बैलेंस ही था, ये करके इसका भी ट्रीटमेंट हम ऑलरेडी कर चुके हैं। बिस्मिल्लाह। एक दो बच्चे ज़रा सिर्फ जिक्र पे लग जाएं, हमारी क्या चलो टैली हो जाए, बाकी ज़रा मुझे टोटल बताएं। हाँ, पॉजिटिव 52, 46 पॉइंट पॉजिटिव, 3 पॉइंट पॉजिटिव। अच्छा, अब 52 पॉजिटिव है तो प्लस 52 माइनस 46.6 प्लस 3.6 9, इसमें 3 ऐड करें तो ओह थैंक गॉड, ठीक है जी। देखो ना, अब अल्लाह ने इज्जत रख ली मेरे जैसे की भी, सवाल टैली करा दिया, तो कोई नहीं ना होता तो क्या होता, मैं कह देता आओ चेक कर लेते हैं मिलके और बस। अच्छा जी, होमवर्क के अंदर यूनिवर्सल लिमिटेड तो था ही, एक आधा जो और सवाल होगा वो मैं, अ, साकिब चले गए हैं आई थिंक, बहरहाल मैं इंशाल्लाह मैसेज करवाऊंगा। आमिर आपने साकिब को मैसेज करना है कि ये इंश्योर करें कि मुझसे अगली क्लास के बाद पूछ लें कि उनको क्या होमवर्क दिया है, वो इन बच्चों को व्हाट्सएप में मैसेज हो जाएगा। यूनिवर्सल वाला सवाल आप लाजमी कर लेना है, ठीक है। कल इंशाल्लाह एन पी ओ स्टार्ट करना है, जो कमी बेशी है पूरी कर लेना। इसके एम सी क्यूज़ मुझे पता है रहते हैं, लेकिन टर्म टेस्ट अब सारा डिस्कस हो गया, वो दूसरा मेथड उसका सोल्यूशन दे दूंगा, आसान है इंशाल्लाह, वो भी हो जाएगा। किसी ने नहीं किया तो वो उसको अब घर पे कर ले जिसने टेस्ट नहीं दिया हुआ था। इसी सवाल को, जालिब वाले सवाल को बच्चों ने करना है कौन से मेथड से, डायरेक्ट से कर लिया है भाई, इनडायरेक्ट से। अल्लाह हाफिज़।